हेलो दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जाएंगे sinusitis के बारे में। कल अपन ने वीडियो के इसी कड़ी में रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के इसी कड़ी में अपन ने कल डिस्कस किया था राइनाइटिस के बारे में। आज अपन डिस्कस करेंगे sinusitis. ये सारी छोटी छोटी डिजीज़ है जो पहले से प्रिवेंट कर दी जाए तो बड़ी प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। और ये सारी प्रो, जो प्रॉब्लम्स है वो अपन डेली लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं, तो उसी के बारे में अपन जानते हैं कि क्या ये sinusitis होता क्या है। तो वीडियो रेस्पिरेटरी सिस्टम पार्ट फोर आज आपके सामने लेकर आया हूँ। तो sinusitis sinusitis is a inflammation of sinuses. Sinus के अंदर इन्फ्लामेशन होने की कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं? sinusitis. अपन ने जब एनाटॉमी पढ़ी थी, एनाटॉमी के अंदर अपन ने देखा था कि फेस के अंदर फोर साइनस होते हैं। कितने साइनस होते हैं? फोर नंबर में साइनस होते हैं, फोर पेयर ऑफ साइनस होते हैं, ठीक है। और उसके लिए निमोनिक आपको मैंने याद करवाया था, कौन इनके नाम के हिसाब से देखिए। एफ फेस में क्या होता है? एफ ई एस फेस में क्या होते हैं? साइनस होते हैं फेस के ऊपर। F means frantal sinus, E means ethmoidal sinus, S means sphenoid sinus, M means आपका मैक्सिलरी साइनस होता है। ये चार फोर पेयर के अंदर होते हैं। और इसके अंदर जो ये लाइनिंग है साइनस के अंदर इनर लाइनिंग जो है वो किसकी बनी होती है? इनर जो लाइनिंग है वो किसकी बनी होती है? म्यूकस मेम्ब्रेन की। अब इस म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर क्या हो जाए, साइनस के अंदर की म्यूकस मेम्ब्रेन के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाए तो उस वाली कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? sinusitis. साइनस क्या होता है? साइनस एक एयर फील्ड कैविटी होती है। साइनस क्या है? एक एयर फील्ड कैविटी होती है जो आपके फेस के अंदर पाई जाती है, ठीक है। फोर पेयर में होती है, एयर फील्ड कैविटी होती है। और ये क्या करती है? रेजोनेंस प्रोवाइड करती है। किसमें? रेजोनेंस प्रोवाइड करती है फॉर वॉइस के लिए। और ये क्या करती है? Lighten lighten the weight of head. Head के वेट को क्या करती है? लाइट करती है। ये चीज उसके हेड को हेड को हल्का करने में इसका साइनस के यूज होते हैं। और इसी के अंदर अगर इन्फ्लामेशन हो जाए तो उस वाली कंडीशन को अपन बोलते हैं sinusitis. ये जो है इसके अंदर sinusitis जो है maxillary sinus is affected most often. Most commonly जो साइनस अफेक्ट, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है sinusitis के दौरान मोस्ट कॉमनली कौन सा साइनस अफेक्ट होता है, तो वो होता है आपका मैक्सिलरी साइनस। क्योंकि मैक्सिलरी साइनस है वो कौन सा है? लार्जेस्ट साइनस होता है, लार्जेस्ट साइनस होता है और मोर असेसिबल साइनस होता है। अगर किसी भी अगर ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए दे, देना है तो सबसे फास्ट अपन जो अच्छा ट्रीटमेंट किसका दे सकते हैं? मैक्सिलरी साइनस का। क्योंकि ये साइज़ में बड़ा होता है और ये कन्वीनियंट होता है इसको असेस करना, इसलिए इसको अपन आराम से इसको दे सकते हैं। Sinusitis can lead to serious complication. अगर sinusitis को अपन सही से ट्रीट नहीं किया जाए, इसको टाइम पे ट्रीट नहीं किया सक किया जाए तो इसके बहुत ही सीरियस कॉम्प्लिकेशन अपने को देखने को मिलता है, जिसमें कॉम्प्लिकेशन के अंदर मिडल ईयर इन्फेक्शन, जिसको अपन बोलते हैं ओटाइटिस मीडिया, जो अपने इनर एक्सटर्नल और जो मिडल ईयर है जिससे साइनस यूस्टेकियन ट्यूब अपन बात करते हैं, मिडल ईयर यूस्टेकियन ट्यूब कहाँ से आती है आपकी फेरेंजाइटिस। तो फेरेंजाइटिस से भी क्या होता है, और sinusitis अगर कंटिन्यू रहता है तो वो यूस्टेकियन ट्यूब के थ्रू क्या होगा आपका मिडल ईयर के अंदर कौन सी यूस्टेकियन यूस्टेकियन ट्यूब जो कि क्या कनेक्ट करके रखती है फेरिंग्स को मिडल ईयर से कनेक्ट करने का काम करती है। जब भी कोई वॉइस ज़्यादा आती अगर आपके पास आती है तो वो क्या करती है, कोई साउंड ज़्यादा है तो यूस्टेकियन ट्यूब ओपन होकर वो मुंह के थ्रू बाहर आ जाती है। इसीलिए अपन जब भी कभी भी बहुत ज़ोरदार एकदम से आवाज़ सुनते हैं, साउंड सुनते हैं, तो एकदम से आपके मुंह से भी आवाज़ निकलती है। तो ये रेस्पॉन्स होता है, तो इसके थ्रू, तो इसी के थ्रू इन्फेक्शन कहाँ पे चला जा सकता है, मिडिल ईयर के अंदर। अब इसके बात करते हैं क्या क्या कारण हो सकते हैं, इसकी क्या फिजियोलॉजी होती है। तो मोस्ट जो इसका कारण अगर अपन देखें तो मोस्ट अगर आपका नेजल ईयर इन्फेक्शन है, नेजल डीकंजेशन है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा हो सकती है। sinusitis एलर्जी की वजह से ये होती है। Most spread of infection from nasal passage to sinus, ज़्यादातर जो इन्फेक्शन जो जाता है वो अगर आपको राइनाइटिस जैसी कंडीशन है, म्यूकस मेम्ब्रेन राइनो राइनो वायरस का इन्फेक्शन हो गया है, मोस्ट कॉमन जो राइनाइटिस के अंदर होता है, अगर उसका इन्फेक्शन आपको हो रहा है और उसकी नेजल कंजेशन की वजह से अगर जो सिक्रीशन है, साइनस के जो सिक्रीशन है, साइनस जो साइनस होते हैं उसके अंदर क्या होता है सिक्रीशन, अगर वो ड्रेन नहीं हो पाए, क्या नहीं हो पाए, ड्रेन नहीं हो पाए, ड्रेन क्या हो जाए, नहीं हो पाए, तो सारा सिक्रीशन किसी में हो रहेगा इसके अंदर, तो एक्यूमुलेशन अगर ये सिक्रीशन है वो accumulate in sinus for long time, अगर लॉन्ग टाइम के लिए अगर साइनस के अंदर एक्यूमुलेट होता है तो कैन लीड क्या कर सकता है, ये लीड क्या करेगा, इन्फेक्शन को लीड करता है। ये ठीक है। Blockage in sinus drain drainage में cause sinusitis because trapped secretion really become infected. जो अगर इसके अंदर भरा रहेगा बहुत ज़्यादा मात्रा में अगर सिक्रीशन इनके अंदर भरा रहेगा, क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन से लाइनिंग होती है तो वहाँ से क्या सिक्रेट होता है, म्यूकस सिक्रेट होता है, बहुत ज़्यादा म्यूकस सिक्रेशन एक्यूमुलेशन हो जाता है, तो फ्लूइड फिल्ड कैविटी के अंदर क्या बढ़ जाएगा आपका, म्यूकस बढ़ जाएगा, और वो क्या लीड करेगा आपका infection. Impaired sinus drainage में भी रिजल्ट, जो इम्पेयर्ड साइनस का जो ड्रेनेज है वो इम्पेयर्ड किस वजह से हो सकता है, किसी भी एलर्जी की वजह से हो तक हो सकता है, एलर्जी की वजह से हो सकता है, नेजल पॉलिप्स की वजह से हो सकता है, नाक का मांस अगर बढ़ जाए उसकी वजह से हो सकता है, डेविएटेड सेप्टम।
नेजल डेविएशन हो जाए, ने, नेजल जो बोन है, नेजल जो बोन है, नेजल बोन का अगर किसी प्रकार डेविएशन हो जाए, ठीक है, तो उस वाली कंडीशन में क्या हो जाए, हो सकता है, साइनस का जो ड्रेनेज है वो क्या हो सकता है, ब्लॉक हो सकता है। तो कोज क्या, एलर्जी हो सकती है, रेनल नेजल पॉलिप्स हो सकता है, डेविएटेड नेजल सेप्टम है, डीवीटी है, डेविएटेड डीएनएस जो अपन बोलते हैं, डीएनएस एक डिसऑर्डर अपन पढ़ेंगे आगे, डेविएटेड नेजल सेप्टम, अगर ये वाली कंडीशन अगर है तो उस वाली कंडीशन में भी sinusitis होने के चांसेस होते हैं। अगर जिस पेशेंट को भी अगर ये नोट है, जब भी अगर किसी पेशेंट को इस प्रकार की कंडीशन देखने को मिलती है, राइनाइटिस ऐसी कंडीशन है या एलर्जिक राइनाइटिस है, तो सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आपको फ्लूइड प्लेंटी ऑफ रेस्ट करनी है, वेल बैलेंस डाइट खानी है, ठीक है, थोड़ी मोटी एक्सरसाइज करनी है, और किसी एलर्जी की वजह से हो रहा है तो उस एलर्जी से आपको दूर हो जाना है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आपको पानी वाटर ड्रिंक करना है, ठीक है। तो ये वाली कंडीशन अपने को अगर कोल्ड, ये जो आपका कॉमन कोल्ड है वो दस दिन से ज़्यादा है और उसके अंदर फाउल स्मेलिंग के साथ कुछ भी स्पुटम या ग्रीन डिस्चार्ज हो रहा है, तो उस वाली कंडीशन में अपने को क्या करना है, डॉक्टर को दिखाना है। आगे अपन देखते हैं साइन एंड सिम्टम। तो ये डिपेंड करता है साइन एंड सिम्टम कि किस जगह का आपका साइनस अफेक्टेड है। अगर आपका फ्रंटल साइनस अफेक्ट है तो फ्रंटल रीजन में आपका पेन होगा, स्पेनोइड साइनस है तो दोनों आंखों के बीच में दर्द होगा, एथमोइड साइनस है तो आपका फेस के अंदर क्या होगा, यहाँ पे पेन फील होगा, मैक्सिलरी साइनस है तो आपका माउथ ओपनिंग के अंदर पेन होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से क्या होता है, जैसे नॉर्मल साइनस आपका इस तरह से ये केविटी होती है, फ्लूइड फिल्ड केविटी होती है, लेकिन इसके अंदर क्या हो गया, इसमें म्यूकस एक्यूमुलेशन हो गया, तो और इम्प्लांट होने की वजह से क्या होगी, इसकी जो म्यूकस लाइनिंग है वो म्यूकस लाइनिंग की कैसे हो जाएगी आपकी, थिक हो जाएगी। थिक होने की वजह से क्या ये फ्लूइड फ्लूइड जो केविटी है वो क्या हो जाएगी, पूरा बढ़ जाएगा। तो आपकी वॉइस का जो रेजोनेंस जो होता है तो डिक्रीज क्या हो जाएगा, आपका रेजोनेंस जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, और सर कैसा रहेगा आपका, भारी भारी सा आपका सर होगा। तो जब भी sinusitis होता है, sinusitis जो साइन है तो वो क्या होगा, आपका हेडेक होगा, जो भी आपका फ्रंटल रीजन वाला हेडेक होगा। इसके अंदर लो ग्रेड फीवर आएगा। फीवर कौन सा आ सकता है आपका, low grade fever, pain over the affected sinus, जहां जिस एरिया, जिस साइनस, जो साइनस आपका अफेक्टेड है उस एरिया में पेन होगा। Nasal congestion and discharge, mucus secretion है तो उसकी वजह से क्या होगा, जब तक म्यूकस थिक नहीं होता तब तक तो नेजल से निकलेगा, अगर ज़्यादा थिक हो गया तो ये कंडीशन और क्या हो जाएगी, सीवियर हो सकती है। Pain and pressure around the eyes, आपकी आंखों में दर्द होगा, पूरा फेस कैसा लगेगा, भारीपन लगेगा, पूरे शरीर में कमजोरी सी देखने को मिलती है इन sinusitis की कंडीशन के अंदर। डायग्नोसिस के लिए अपन क्या कर सकते हैं, जो सिक्रीशन है उसका क्या कर सकते हैं, कल्चर ले सकते हैं, माइक्रोबायोलॉजी के लिए लैब टेस्ट करवा सकते हैं। वो टेस्ट करवा कर अपन क्या कर सकते हैं, टेस्ट अपन सेंसिटिविटी टेस्ट करा सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग अपन क्या कर सकते हैं, उनको पेशेंट को एंटीबायोटिक दे सकते हैं अकॉर्डिंग टू किसके, नेजल जो डिस्चार्ज है उसका कल्चर करेंगे, कल्चर में जो भी एंटीबायोटिक सेंसिटिव होगी उसके अकॉर्डिंग अपन उसकी एंटीबायोटिक चला सकते हैं। दूसरा इसका डायग्नोसिस के लिए पहला तो आपका क्या हो गया, कल्चर हो गया। दूसरा क्या करते हैं, अगर साइनस ज़्यादा ही अफेक्टेड होते हैं तो साइनस की जो केविटी है उसका पता लगाने के लिए अपन करते हैं एक टेस्ट करते हैं, ट्रांस इल्यूमिनेशन टेस्ट या रेडियोग्राफी, मतलब एक्सरे करते हैं, ठीक है। एक्सरे करते हैं तो एक्सरे में जो फ्लूइड फिल्ड कैविटी है, एयर फिल्ड कैविटी जो है उसके अंदर क्या रहेगा, आपका फ्लूइड फिल हो जाएगा। तो उसकी वजह से आपको रेडियोग्राफी में देखने को मिलता है कि साइनस कितना डैमेज हो रहा है या उसके अंदर कितना फ्लूइड उसका है वो देख सकते हैं। ट्रांस इल्यूमिनेशन, ट्रांस इल्यूमिनेशन एक टेस्ट होता है जिसको किसमें किया जाता है, ट्रांस इल्यूमिनेशन एक टेस्ट है जो किया जाता है डार्क रूम के अंदर किया जाता है, डार्क रूम में, और हाई फ्रीक्वेंसी लाइट यूज की जाती है। हाई फ्रीक्वेंसी लाइट को किसमें डाला जाता है, केविटी के अंदर। हाई फ्रीक्वेंसी लाइट को किस पे डाला जाता है, जिस अफेक्टेड, अफेक्टेड केविटी के अंदर लाइट फ्रीक्वेंसी है उसको किसमें डाला जाएगा, आपका अफेक्टेड जो केविटी है उसके ऊपर डालकर इस तरह से अपन इसकी अंदर की पोजीशन चेक कर सकते हैं। लाइट लार्ज ये जो लाइट है उसको क्या डाल रहे हैं, इधर ऊपर की ओर आँख के ऊपर से ये डाल रहे हैं, तो ये क्या देख रहे हैं, आपके frantal sinus को देख रहे हैं। इस तरह से ये जो प्रोसीजर होता है इसी को क्या बोला जाता है आपका ट्रांस इल्यूमिनेशन। डार्क लाइट में हाई फ्रीक्वेंसी लाइट के साथ उस केविटी को देखना, किसी भी केविटी को हाई फ्रीक्वेंसी लाइट को देखना क्या कहलाता है, ट्रांस इल्यूमिनेशन, ठीक है। इसके बाद अपन और क्या कर सकते हैं, पेशेंट की आप हिस्ट्री ले सकते हैं। अगर एलर्जी कोई हिस्ट्री है तो उसकी वो हिस्ट्री एलर्जिक हिस्ट्री है तो उस एलर्जिक हिस्ट्री को आपको दूर करना है। जैसे कि कोई एलर्जी है तो उससे आपको पेशेंट को अपने को दूर करने के लिए बताना है। अब इसका ट्रीटमेंट के लिए अपन क्या यूज़ कर सकते हैं, मेडिकल और सर्जिकल ट्रीटमेंट यूज़ करते हैं। नॉर्मली अपन मेडिकल ट्रीटमेंट अगर यूज़ करेंगे तो अगर कोई एंटीबायोटिक जो भी आपने सेंसिटिविटी टेस्ट कराया उसके अंदर जो भी रिएक्टिव जो भी सेंसिटिव एंटीबायोटिक आई वो एंटीबायोटिक चला सकते हैं। जैसे मोस्ट ऑफली अपन यूज़ करते हैं जो है एजिथ्रोमाइसिन अपन यूज़ कर सकते हैं, इसके लिए सेफेक्सिम यूज़ कर सकते हैं। Acute sinusitis conservative treatment to help overcome the infection. Most अगर एक्यूट है तो कंजर्वेटिव अपने को ट्रीटमेंट करना है। कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट के अंदर मतलब कंजर्वेटिव का मीन्स होता है जितना उसको प्रिवेंट कर सके वो वाला ट्रीटमेंट करते हैं। तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, सेलाइन इरिगेशन।
समझ में आ रहा है दोस्तों? सेलाइन इरिगेशन जो आप, जो अपने हिंदी भाषा में अपन कहते हैं जल नेति, हिंदी भाषा में अपन क्या बोलते हैं, जल नेति, जो सारे लोग बोलते हैं जल नेति करना चाहिए, वही एक चीज़ क्या है, वो भी उसी को अपन क्या बोलते हैं, नेजल इरिगेशन करना। तो saline irrigation of the maxillary sinus may be done to remove accumulated exudate and promote drainage. उसके अंदर क्या जल नेति करेंगे तो क्या होगा, फ्लूइड के थ्रू जो भी एक्यूमुलेट पार्सन है वो भी आपका क्या होगा, वह बाहर आ जाएगा। तो इस तरह से अपन इसको जल नेति आप कर सकते हैं। तो मोस्ट एक्सेसिबल साइनस कौन सा हो गया आपका, मैक्सिलरी साइनस है। इरिगेशन करते हैं, ये इस तरह से पोजीशन अपन बना सकते हैं इस तरह से, और एक लॉन्ग लंबी नोच वाली कोई भी बोतल लेना है और उसको नोज में और हेड टिल्ट करके अपन क्या कर सकते हैं, इसको ये कर सकते हैं। इस तरह से अपन क्या करेंगे, जलनेति कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, Such irrigation is done by insert of catheter through the normal opening under the middle concha. वही है मिडल जो कॉन्चा अपन ने पढ़ा था, एक इंफीरियर सुपीरियर कॉन्चा, मिडल कॉन्चा और इंफीरियर कॉन्चा। सुपीरियर, मिडल और इंफीरियर कॉन्चा नोज जब पढ़ा था, नोज के अंदर तीन कॉन्का पढ़ा था, कॉन्का या फिर उसको बोलते हैं टर्बिनेट्स। जो टर्बिनेट ये, ये क्या होता है, बोनी उभार होते हैं जिसके अंदर से एयर क्या होती है, पास होके जाती है। ये क्या होते हैं, बोनी उभार होते हैं और उसके ऊपर लाइनिंग होती है किसकी, म्यूकस मेम्ब्रेन की। एंटीबायोटिक थेरेपी अगर सीवियर कंडीशन है तो अपन क्या यूज़ करते हैं, एंटीबायोटिक थेरेपी, वैसोकॉन्स्ट्रिक्शन, जो भी एंटीहिस्टामिनिक जो, जो ड्रग है वो अपन इसमें यूज़ करते हैं। फेनलएफ्रिन एंटीहिस्टामिनिक ड्रग कल के वीडियो में अपन देखा था, अगर आप प्रेफर कर सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और may be recommended for short term use of relieve nasal congestion, अगर नेजल कंजेशन है तो अपन ये चीज़ें इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। सर्जरी ऑफन इंडिकेट, अगर साइनस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई है तो उस वाली कंडीशन में अपन क्या करते हैं, क्रोनिक sinusitis वाली कंडीशन है तो उस वाली कंडीशन में क्या करते हैं, सर्जिकल ट्रीटमेंट करते हैं। और सर्जरी किससे करते हैं, एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी करते हैं। एंडोस्कोपी से क्या करेंगे, जो साइनस के अंदर साइनस के अंदर कुछ भी जो एक्यूमुलेशन है या जो भी चीज़ है उसको क्या करेंगे, उससे बाहर निकाल देते हैं। तो उसके लिए जो सर्जरी की जाती है उसमें एक सर्जरी होती है Caldwell Luc, Caldwell Luc procedure, या इसको बोलते हैं कोल्डवेल ल्यूक एंट्रोटो, एंट्रोस्टोमी, एंट्रोस्टोमी। केविटी के अंदर किसी भी प्रकार का इंसिजन बनाते हैं तो उसको बोलते हैं, किसी भी केविटी के अंदर एक इंसिजन बनाकर कोई ओपनिंग करते हैं तो उसको बोला जाता है एंट्रोस्टोमी। तो उसका नाम क्या है, कोल्डवेल ल्यूक प्रोसीजर करते हैं। ये किसके लिए किया जाता है, कोल्डवेल ल्यूक आपका मैक्सी मैक्सिलरी साइनस के लिए किसके लिए किया जाता है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कोल्डवेल ल्यूक प्रोसीजर क्या है, तो कोल्डवेल ल्यूक प्रोसीजर क्या है, एक साइनस की एंडोस्कोपिक सर्जरी होती है जिसके अंदर क्या की जाती है, साइनस के अंदर एक इंसिजन लगाना, ओपनिंग करके उस साइनस के अंदर से जो भी खराब मटेरियल्स है, डेब्रीज है, उसको बाहर निकाल दिया जाता है। और उसके लिए कौन सा होता है आपका मैक्सिलरी साइनस के लिए एक प्रोसीजर हो गया। दूसरा अपन क्या कर सकते हैं, स्पेनो एथमोइडेक्टोमी, स्पेनल स्पेनोइड बोन और एथमोइड बोन को क्या कर सकते हैं, ओपन करके उससे जो आपका मैक्सिलरी साइनस है उन साइनस को ओपन करके उसमें से भी आप ड्रेन करते हैं ये सीवियर प्रॉब्लम के लिए। Done and remove disease tissue and provide an opening to the inferior meatus और नोज एडिक्वेट ड्रेनेज। एडिक्वेट ड्रेनेज के लिए अपन क्या कर सकते हैं, एक तो कोल्डवेल ल्यूक प्रोसीजर और स्पेनो एथमोइडेक्टोमी करते हैं, ठीक है। नर्सिंग मैनेजमेंट अगर बात करें हैं तो अगर पेशेंट नॉर्मल तो है तो आपको क्या करना है, पेशेंट को जो भी मेडिकेशंस दिया है वो उसको पेशेंट को देना है। If client receiving medical treatment the nurse inform him और her that use of mouth wash. अगर किसी भी प्रकार का कॉर्टिकोस्टेरॉइड थेरेपी अगर वो ले रहा है तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड लेने के बाद क्या करना है, उसको माउथ वॉश करना है ताकि लोकल इफेक्ट हो, उसका सिस्टमिक इफेक्ट नहीं हो, वो बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब ना हो। इसके लिए अपने को क्या कराना है, नेजल कोई भी स्टेरॉइड स्प्रे ले रहा है तो आपको उसके बाद क्या करना है, माउथ वॉश करना है। ह्यूमिडिफिकेशन के लिए आप क्या कर सकते हैं, स्टीम लेना है, स्टीम ले लेने के लिए बोलना है, ठीक है। और फ्लूइड ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, जो क्या करेगा आपका जो सिक्रेशन है उसको लूज सिक्रेशन कर देगा। Instruct client to take nasal decongestant and antihistamine as per doctor order. If client has had sinus surgery the nurse prepare for post operative care. अगर साइनस की सर्जरी, एंडोस्कोपिक सर्जरी अगर कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए अपन क्या करना है, नेजल पोलिप्स है तो उसको निकाल रहे हैं, या फिर आपका डीएनएस है, डेविएटेड नेजल सेप्टल है उसको निकाला है, या फिर साइनस में ओपनिंग करके जो कोल्डवेल ल्यूक प्रोसीजर किया है या स्पेनो एथमोइडल प्रोसीजर अगर किया है तो उसके लिए पोस्ट ऑपरेटिव अपने को केयर के लिए तैयार रहना है। और अगर उसके पेशेंट अगर बार बार स्वेलोइंग कर रहा है तो मतलब उसका क्या हो सकता है, थ्रोट के अंदर क्या होगा, क्योंकि नेजल जब भी ये सर्जरी होती है, नेजल जो भी सर्जरी होगी, नेजल सर्जरी होगी तो उसके बाद क्या करेंगे, नेजल पैकिंग करते हैं, तो नेजल पैक लगा देते हैं, नेजल पैक लगा देते हैं तो अब जो भी ब्लीडिंग है, ब्लीडिंग अगर ज़्यादा है तो पेशेंट क्या करेगा, ब्लीडिंग अगर है तो उसमें क्या करेगा पेशेंट, स्वेलोइंग। और सर्जरी के बाद अगर पेशेंट ज़्यादा स्वेलोइंग कर रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, उसके अंदर ब्लीडिंग हो रही है। ये ज़्यादा अगर इंक्रीज स्वेलोइंग कर रहा है तो क्या हो रही है, ब्लीडिंग क्या है इसमें, इंक्रीज ब्लीडिंग है, तो डॉक्टर को क्या इसके बाद क्या करना है, डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है, ठीक है।
सर्जरी के डैमेज इसके अंदर सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं जब भी सर्जरी करते हैं तो ऑप्टिक नर्व डैमेज होने के चांसेस होता है, क्योंकि आँख और साइनस पास में होते हैं तो इसमें ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि उसकी ऑप्टिक नर्व डैमेज हो सकती है। नर्स असेस पोस्ट ऑपरेटिवली, अगर जब भी जैसे ही पेशेंट की सर्जरी होके आता है, सर्जरी होके आते हैं तो अपने को क्या, अगर कोई भी नेजल सर्जरी करके आया है तो अपने को उसके बाद क्या करवाना चाहिए, विजुअल, विजुअल इक्विटी टेस्ट कराते हैं। विजुअल इक्विटी टेस्ट जो क्या करते हैं उसके अंदर अपन करते हैं पेशेंट को तीन या चार फीट की दूरी पर खड़े होकर अपने को क्या देखना है, उसको फिंगर शो करना है, दोनों आंखों से फिंगर दिखाना है कि कितनी फिंगर्स शो हो रही है। अगर उसको सही दिख रहा है मतलब कोई नहीं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर उसको शो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, किसी ने उसके अंदर जो ऑप्टिक नर्व है वो डैमेज हो गई है। तो इसके लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, विजुअल एक्विटी टेस्ट करते हैं। विजुअल एक्विटी टेस्ट करते हैं। कौन सा test, visual acuity test. Next अपन देखते हैं नर्सिंग रेस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर nurse monitor the client temperature at least every four hour. अगर पोस्ट ऑपरेटिव है तो हर चार घंटे में उसका टेम्परेचर लेना है। Assess pain over the involve sinus, अगर साइनस जहाँ पे सर्जरी हुआ है अगर वहाँ पे पेन हो रहा है तो इंडिकेटिव पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन और इम्पेयर्ड ड्रेनेज। मतलब क्या होगा, पोस्ट ऑपरेटिव किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है या फिर उसके अंदर जो ड्रेनेज है वो वापस अभी भी क्या है, ब्लॉक है। जब भी पेशेंट अगर इस पेन की कंप्लेन करता है तो अपन उनको क्या दे सकते हैं, एनाल्जेसिक दे सकते हैं। और उसको सबसे बढ़िया जो चीज़ है पोस्ट ऑपरेटिव जो अपन जो पेन रिलीव करने के लिए एक चीज़ और यूज़ करते हैं, ice apply, ice compression apply क्या कर सकते हैं, आइस कंप्रेशन पेशेंट को दे सकते हैं। वो क्या करेगा, पेन और एडिमा को रिलीव करेगा, ठीक है। और जब भी नेजल सर्जरी होती है उसके बाद नेजल पैकिंग करते हैं और नेजल ड्रेसिंग करते हैं। जो नेजल ड्रेसिंग करते हैं उसको बोलते हैं मोस्टेक, मुस्टेच ड्रेसिंग। मूछों की तरह क्या करेंगे, यहाँ पे एक ड्रेसिंग लगा देते हैं, मोस्टेच ड्रेसिंग। मोस्टेच ड्रेसिंग किस प्रकार की होगी, इस तरह से जो ये दिख रही है, इस तरह से आपको पेशेंट के ऊपर क्या ड्रेसिंग आपको देखने को मिलेगी। या ये जो स्ट्रिप है ये एडवांस है, ये ओनली सिर्फ इस तरह से भी ये ड्रेसिंग होगी तो उसको बोलते हैं मोस्टेच ड्रेसिंग। अगर इस प्रकार की ड्रेसिंग अगर देखने को मिलती है जिसके अंदर क्या हो गया, ये एक ड्रिप पेड है, ड्रिप की एक पेड है और दोनों तरफ क्या है स्ट्रिंग लगा रखा है। इस प्रकार की क्या करते हैं यहाँ पे नेजल अंदर पैकिंग करते हैं और पैकिंग बाहर नहीं निकल जाए उसके लिए एक तो मोस्टेक ड्रेसिंग क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम के लिए, साइनस या नेजल सर्जरी के लिए जो ड्रेसिंग यूज़ की जाती है या मोस्टेक ड्रेसिंग कौन सी सर्जरीज में यूज़ की जाती है, तो नेजल सर्जरीज में यूज़ की जाती है। ड्रिप, ड्रिप पेड जो है सर्जरी किसमें यूज़ की जाती है, वो भी आपकी नेजल सर्जरी के लिए। अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, इमेज बेस्ड क्वेश्चन आए तो इस तरह से आप देख सकते हैं, ये इस तरह इसको बोलते हैं मोस्टेच ड्रेसिंग और इसको बोलते हैं आपकी ड्रिप पैड ड्रेसिंग, ठीक है। Because nasal packing force the client to breathe through the mouth, the nurse encourage oral hygiene, give ice chips of the small sips of fluid.
नोजल पैकिंग कर दिया। नोज पैक करने की वजह से क्या है, पेशेंट सांस कहाँ से लेगा, आपका माउथ से सांस लेगा। जब भी पेशेंट माउथ से सांस लेगा तो माउथ ड्राइनेस होने के चांसेस होते हैं। माउथ ड्राई होता है तो अपने को क्या करना है, नर्स को स्मॉल सिप्स ऑफ फ्लूइड अपन उसको देना है या फिर आइस चिप्स उसको देना है, ओरल हाइजीन करना है, क्योंकि ज़्यादा जब ड्राइनेस होगा तो उससे ज़्यादा और इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं। तो इन्फेक्शन उनसे बचाने के लिए माउथ वॉशिंग करवाना है, आइस चिप्स देना है, स्मॉल सिप्स ऑफ फ्लूइड उसको देना है। Nurse change the drip pad as needed as report excessive drainage. ज़्यादा अगर ड्रेनेज आ रहा है तो आपका ड्रिप पेड या ड्रेसिंग को अपन क्या कर सकते हैं, चेंज करना है। बाकी अंदर दवाई उसकी नेजल पैकिंग आपको रिमूव नहीं करना है जब तक डॉक्टर ऑर्डर नहीं करता है। ठीक है, ये था पूरी चीज़ें आपके sinusitis के बारे में। वैसे ये टॉपिक बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, आप दूसरी जगह अगर देखेंगे अपने को लगता है इसमें से क्या क्वेश्चन आएगा, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है डेली लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। sinusitis जो जिसमें अपना जो साइनस है उसमें इन्फेक्शन जो है वो अपने को रोज़ डेली लाइफ में देखने को मिलता है, तो उसको कैसे ट्रीट करना है, तो इसके लिए मोस्ट जो चीज़ होती है वो क्या होती है, आपका सेलाइन जो है सेलाइन इरिगेशन कर सकते हैं, और उसी की वजह से शॉर्ट थ्रोट भी अपने को देखने को मिलता है। तो सेलाइन गार्गलिंग बहुत ही इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है ऐसे सर्दी जुकाम जैसी कंडीशन के अंदर, और विटामिन सी बहुत भरपूर मात्रा में लेना है। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। आज इसी टॉपिक के साथ ये क्लास अभी इतने से ख़त्म करते हैं। कल अपन देखेंगे फेरिंजाइटिस के बारे में, फेरिंजाइटिस और अपना दो चीज़ और बच रहा है लेरिंजाइटिस। ठीक है, इनके बारे में अपन बाद में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें डिस्कस करेंगे, पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम धीरे-धीरे आराम से इस सिस्टम को पूरा करेंगे। आप लॉकडाउन के अंदर मेरे वीडियो का आनंद लें, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करवाएं और सब्सक्राइब करा के हेल्प करें ताकि मैं मोटिवेट होकर एक अच्छा और बहुत।